तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे अष्टांग हृदय के फर्स्ट चैप्टर के बारे में, जो कि आयुष्कामीयअध्याय है, उसके पार्ट फर्स्ट के बारे में बात करेंगे आज की वीडियो में। पार्ट फर्स्ट के अंदर आज की वीडियो में जो टॉपिक कवर किए जाएंगे दोस्तों, वो टॉपिक होंगे आयुर्वेद का प्रयोजन, मतलब आयुर्वेद को पढ़ने का उद्देश्य जो है वो क्या है। उसके बाद में सेकंड टॉपिक देखेंगे, वो होगा आयुर्वेद का अवतरण, मतलब origin of ayurveda, आयुर्वेद जो है वो किस तरह से आया, इसके बारे में देखेंगे। थर्ड टॉपिक देखेंगे आयुर्वेद के अंग, जो कि आठ अंग आयुर्वेद के अलग अलग बताए गए हैं, उन आठ अंगों के बारे में देखेंगे। उसके बाद देखेंगे कि दोषों की संख्या और गुण, दोषों का प्रभाव जो है वो क्या बताया गया अग्नि पर और कोष्ठ में, और लास्ट में देखेंगे कि संसर्ग और सन्निपात जो है वो क्या है। तो सबसे पहले देखते हैं कि दोस्तों आयुर्वेद का प्रयोजन जो है वो क्या है। तो आयुर्वेद के आयुर्वेद के प्रयोजन में जो श्लोक बताया गया है वो श्लोक है कि आयु काम्यम आनयन धर्मार्थ सुख साधनम आयुर्वेदो उपदेशु विधेय परमादर। मतलब आयुर्वेद के प्रयोजन के अंतर्गत आचार्यों ने बताया है कि धर्म, अर्थ और सुख, इन तीन चीज़ों की अगर किसी व्यक्ति को प्राप्ति करनी है तो उन प्राप्ति का सबसे बेस्ट जो साधन बताया, या फिर इन धर्म, अर्थ और सुख। धर्म का मतलब क्या है कि जो भी हितकर कार्य किए जाते हैं वो सारे धर्म के अंतर्गत आते हैं, और अर्थ, अर्थ का मतलब है कि वस्तु या फिर किसी भी साधन की प्राप्ति के लिए प्रयत्न करना क्या है, अर्थ। और सुख का मतलब क्या है कि धर्म से जब व्यक्ति ने धर्म किया तो उस धर्म से प्राप्त होने वाला जो अनुकूल ज्ञान है वही क्या है, सुख। मतलब इन तीन जो धर्म, अर्थ और सुख है, इनकी प्राप्ति का साधन आयु को बताया गया है। आयु जिसको अपन लाइफ बोलते हैं उसको बताया गया है। अब आयु या लाइफ जो है वो चार तरह के आयुर्वेद में बताए गए, हितायु, अहितायु, सुखायु और दुखायु। अब कोई भी व्यक्ति यही चाहेगा कि आयु उसको किस तरह की प्राप्त हो, हितायु जो कि उसके लिए हितकर हो, इस तरह की आयु की उसको प्राप्ति हो, और जो उसको सुख देने वाली हो मतलब कि सुखायु हो, उसकी प्राप्ति हो। धर्म, अर्थ और सुख की प्राप्ति का जो साधन आयु बताया गया है, उस आयु की कामना करने वाले व्यक्ति को, मतलब उस आयु की प्राप्ति करने वाले व्यक्ति को, अब जो आयु है उसके अंदर कौन कौन सी आयु, एक तो हितायु और सुखायु की कामना करने वाले, या फिर ऐसा कह सकते हैं कि प्राप्ति करने की इच्छा रखने वाले, हितायु और सुखायु की हितायु और सुखायु प्राप्ति की इच्छा रखने वाले व्यक्ति को आयुर्वेद के उपदेशों का पालन करना चाहिए। मतलब आयुर्वेद के उपदेश कौन कौन से, जैसे कि दिनचर्या के बारे में आयुर्वेद में वर्णन मिलता है कि दिनचर्या का पालन करना चाहिए, उससे व्यक्ति जो है स्वस्थ रहता है। तो ये भी क्या है, एक तरह से हितायु और सुखायु की प्राप्ति का क्या है, साधन है। उसके बाद में बात करते हैं ऋतुचर्या के बारे में बताया गया, उसी के साथ साथ जो भी आहार विहार है, पत्ते आहार विहार का सेवन करना चाहिए, इन सब के बारे में आयुर्वेद में बताया गया। मतलब आयुर्वेद के जो ये उपदेश है इनका पालन करना चाहिए। अब जब व्यक्ति इन आयुर्वेद के उपदेशों का पालन करता है तो इन पालन के परिणाम स्वरूप उसको हित आयु और सुखायु की प्राप्ति होती है। जब उसको हितायु और सुखायु की प्राप्ति हो जाती है तो इसके परिणाम स्वरूप ही वह धर्म, अर्थ और सुख, इन तीन चीज़ों की प्राप्ति कर पाता है। मतलब धर्म, अर्थ और सुख की प्राप्ति का साधन किसको बताया, आयु को, और आयु की प्राप्ति का, आयु की प्राप्ति या आयु की कामना करने वाले व्यक्ति को आयुर्वेद के उपदेशों का पालन करना चाहिए। यही आयुर्वेद का प्रयोजन है, मतलब यही आयुर्वेद का उद्देश्य जो है वो आचार्यों ने बताया है।
सेकंड में देखते हैं दोस्तों कि आयुर्वेद का अवतरण जो है वो क्या है। तो आयुर्वेद के अवतरण का मतलब है कि origin of ayurveda, मतलब आयुर्वेद जो है वो आया किस तरह से। तो इस पूरे के पूरे श्लोक में आपको यही बताया गया है कि सबसे पहले जो आयुर्वेद का ज्ञान था, आयुर्वेद का जो उपदेश है वो ब्रह्मा ने दक्ष प्रजापति को दिया। दक्ष प्रजापति ने आयुर्वेद का उपदेश या फिर ऐसा कह सकते हैं कि आयुर्वेद का ज्ञान जो है वो अश्विनी कुमार को दिया। अश्विनी कुमार से आयुर्वेद का ज्ञान जो है लॉर्ड इंद्र के पास में आया। उसके बाद में पुनर्वसु आत्रेय और पुनर्वसु आत्रेय की पुनर्वसु आत्रेय या फिर ऐसा कह सकते हैं कि आत्रेय परंपरा के जो छः सत छः शिष्य थे, अग्निवेश, बेल, जतुकर्ण, पराशर, हारित और सारपाणी, इन्होंने जो है वो किसको प्राप्त किया, आयुर्वेद के ज्ञान को प्राप्त किया। और लास्ट में जिस श्लोक में एक लाइन लिखी लिखी हुई है कि तू पृथक तंत्राणी तेनिर, मतलब इसके बाद में जो ये छह अलग अलग शिष्य थे इन्होंने अपने अपने तंत्रों का क्या किया, निर्माण किया। तो आयुर्वेद के अवतरण में बताया कि ब्रह्मा जी ने सबसे पहले आयुर्वेद शास्त्र का स्मरण या ध्यान करके उसे दक्ष प्रजापति को ग्रहण कराया अर्थात पढ़ाया था। दक्ष प्रजापति ने अश्विनी कुमार को पढ़ाया था। अश्विनी कुमारों ने देवराज इंद्र को पढ़ाया था। उन्होंने अग्निपुत्र या फिर ऐसा कह सकते हैं कि पुनर्वसु आत्रेय आदि महर्षियों को महर्षियों को पढ़ाया था। आत्रेय आदि ने अग्निवेश, बेल, अब जो आत्रेय पुनर्वसु आत्रेय के बाद में जो पुनर्वसु आत्रेय परंपरा के जो छह शिष्य थे वो कौन कौन से थे, अग्निवेश, भेल, जतुकर्ण, पराशर, हारित, क्षारपाणी आदि को पढ़ाया। मतलब पुनर्वसु आत्रेय ने ज्ञान जो है वो आयुर्वेद का किसको दिया, अग्निवेश, बेल, जतुकर्ण, पराशर, हारित और सारपाणी को दिया। फिर अग्निवेश आदि, फिर अग्निवेश आदि का मतलब अग्निवेश आदि जो छह शिष्य थे उन्होंने अलग अलग तंत्रों का निर्माण किया, अलग अलग तंत्रों का निर्माण करके आयुर्वेद का जो है वो आगे विस्तार किया। तो इस तरह से जो है वो ब्रह्मा से आयुर्वेद का ज्ञान जो है वो जो आत्रेय पुनर्वसु आत्रेय परंपरा के छह सदस्य थे वहाँ तक पहुँचा। इसके बाद दोस्तों देखते हैं कि अष्टांग हृदय का स्वरूप जो है क्या बताया गया है। तो अष्टांग हृदय के स्वरूप की बात करते हैं तो अष्टांग हृदय में क्या है कि आपको चरक संहिता के श्लोक भी देखने को मिलेंगे, सुश्रुत संहिता के श्लोक भी देखने को मिलेंगे। तो इन्होंने अब आप महर्षि वाग्भट ने क्या किया है कि अष्टांग हृदय का जो निर्माण किया उस निर्माण के दौरान इसने चरक संहिता और सुश्रुत संहिता और उसी के साथ साथ जो आयुर्वेद के दूसरे ग्रंथ हैं जिनमें इंपॉर्टेंट चीज़ें बताए गए उन सभी को कलेक्ट करके एक जो सार भाग निकलता है उस सार भाग के रूप में अष्टांग हृदय को जो है वो बनाया है या फिर ऐसा कह सकते हैं कि अष्टांग हृदय का निर्माण किया है। तो यही लिखा हुआ है कि महर्षि वाग्भट के कथन के अनुसार, मतलब महर्षि वाग्भट जो अष्टांग हृदय के ग्रंथकार है उनका कहना है कि इधर उधर बिखरे हुए उन प्राचीन तंत्रों में से उत्तम से उत्तम, उत्तम से उत्तम का मतलब बेस्ट से बेस्ट जो पार्ट है, जैसे कि चरक संहिता का कौन सा बेस्ट पार्ट है, चरक संहिता का कौन सा जो है वो सही मतलब जो है वो अच्छा है सार भाग है उसको लिया। उसके अलावा सुश्रुत संहिता के भी सार भाग को लिया और इनके सार भाग को लेकर के जो है वो संग्रह प्रस्तुत किया गया। जो महर्षि वाग्भट ने संग्रह बनाया उस संग्रह का नाम है अष्टांग हृदय। उसके बाद देखते हैं दोस्तों कि आयुर्वेद के अंग या फिर आयुर्वेद के जो अष्ट अंग बताए गए वो कौन कौन से हैं। तो श्लोक को अगर अपन देखें तो वो है कि काय बाल ग्रहो ऊर्ध्वांग शल्य दृष्टा जरा वृक्षान अष्ट अंगानी तस्याहु चिकित्सा यसु संचिता। मतलब आयुर्वेद के जो आठ अंग बताए गए इन आठ अंगों के अंतर्गत ही संपूर्ण चिकित्सा का समावेश आचार्यों ने किया है। जिसमें अगर अपन प्रथम अंग की बात करें तो वो है काय चिकित्सा।
जिसको अपन मेडिसिन बोलते हैं, वो काय चिकित्सा। उसके बाद बाल तंत्र मतलब कि कौमार्य व्रत पीडियाट्रिक्स। उसके बाद ग्रह चिकित्सा जो भूत विद्या जो भी जो भी ग्रह का प्रभाव होता है वो सारे है ना। उसके अलावा ऊर्ध्वांग चिकित्सा मतलब कि शालाक्य तंत्र जो कि ईएनटी होता है उसमें है ना, उसको भी जो है फोर्थ नंबर का अंग बताया है। उसके बाद पाँचवें नंबर के अंग जो है वो जो अष्टांग अष्ट अंग में जो पाँचवें नंबर का अंग बताया वो है शल्य चिकित्सा, जिसको अपन सर्जरी बोलते हैं, शल्य तंत्र। दृष्टा विष चिकित्सा मतलब अगध तंत्र, जरा चिकित्सा मतलब कि रसायन तंत्र और वृक्ष चिकित्सा मतलब कि बाजीकरण तंत्र। ये आठ अंग जो है वो आयुर्वेद में बताए गए और इन आठ अंगों के अंतर्गत ही संपूर्ण चिकित्सा का आयुर्वेद के अंतर्गत क्या किया गया है, समावेश किया गया है। संपूर्ण चिकित्सा को जो है वो इन आठ अंगों के अंतर्गत ही बताया गया। जैसे कि पीडियाट्रिक्स जो बाल तंत्र है, उस बाल तंत्र में छोटे बच्चों से रिलेटेड जितनी भी बीमारी है उनके बारे में बताया और उन्हीं के साथ साथ बताया कि किन किन तरह की जो है वो चिकित्सा जो है वो छोटे बच्चों में की जाती है उनके बारे में इसके अंतर्गत बताया। तो इस तरह से इन आठ अंगों में जो है टोटल जो भी जितनी भी चिकित्सा है उस चिकित्सा का समावेश किया गया है। उसके बाद दोस्तों अगर अपन बात करते हैं आयुर्वेद में दोषों की जो संख्या है वो क्या बताइए, तो इसके बारे में अपन वैसे पहले ही पढ़ चुके हैं। तो वायु पित्त कपश्च इति त्रयो दोष समासता, मतलब कि दोषों का वर्णन जब किया था आचार्यों ने तो उस दौरान बताया कि आयुर्वेद शास्त्र में संक्षेप रूप से तीन दोष ही जो है माने गए हैं, जिसके अंतर्गत वात पित्त और कफ जो मुख्य रूप से तीन दोष ही बताए गए। इसके बाद विकृत और अविकृत दोष क्या है इनके बारे में अपन देख चुके हैं। इन सभी वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जो पहले पढ़ चुके हैं उनका आप वहां से जाकर के उनको देख सकते हैं, या फिर आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर के भी आप इनको देख सकते हैं। विकृत अविकृत दोष क्या होता है कि शरीर में उपस्थित वातादि दोष विकृत अवस्था में शरीर का विनाश कर देते हैं और अविकृत अवस्था में ये जीवनदान होते हैं। विकृत अवस्था, विकृत अवस्था का मतलब है कि साम्यावस्था के अलावा दूसरी जितनी भी अवस्था है वो क्या है विकृत अवस्था। जैसे कि क्षय और प्रकोप ये दोनों जो है वो क्या है दोषों की विकृत अवस्था, इसके अंतर्गत क्या होता है शरीर का विनाश होता है। उसके बाद अविकृत अवस्था जो कि क्या है साम्यावस्था, और साम्यावस्था क्या होती है जहाँ पर वात पित्त और कफ तीनों दोष अपनी साम्यावस्था में होते हैं तो जीवनदायी होते हैं, मतलब कि शरीर को बनाए रखने का काम करते हैं। इसके बारे में दोषों के स्थान कौन कौन से बताए हैं, दोषों के विशिष्ट स्थान क्या है, इनके बारे में क्रिया शारीरिक विज्ञान फिजियोलॉजी की जो वीडियो थी उनमें भी अपन डिस्कस कर चुके हैं, तो उनका भी लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर आई बटन में दे दूंगा, आप वहाँ से जाकर के देख लेना। यहाँ पे थोड़ा सा अपन जो है वो जल्दी जल्दी से देख लेते हैं ताकि आपका रिवीजन हो जाएगा। दोषों के स्थान समस्त शरीर में व्याप्त, मतलब कि वात पित्त और कफ इनके कोई विशेष स्थान जो है वो मतलब ये ऐसे अगर वात पित्त और कफ इन तीनों की बात करें तो संपूर्ण शरीर में जो है यह तीनों दोष व्याप्त रहते हैं। लेकिन अगर विशेष स्थान की बात करें तो वात दोष का विशेष स्थान जो है नाभि के निचले वाला जो पार्ट है या फिर जो नाभि के नीचे का जो जो भी लोअर पार्ट है उसको वात दोष का स्थान बताया। पित्त दोष की बात करें तो नाभि और हृदय, नाभि और हृदय के बीच का जो जठराग्नि वाला जो पार्ट है वो क्या है पित्त दोष का विशेष स्थान है। उसी तरह से अगर कफ दोष की देखें तो कफ दोष जो है वो हृदय के ऊपरी भाग में, मतलब हार्ट के ऊपर का अपर पार्ट, जितने भी बॉडी के अपर पार्ट या फिर थोरेसिक रीजन जो है वो थोरेक्स रीजन को क्या बताया कफ दोष का बताया।
बात करते हैं प्रकोप अवस्था, प्रकोप काल। अब दोषों की तीन अवस्थाएं होती है। जब अपन ने क्रियाकाल टॉपिक पढ़ा था क्रिया शारीरिक विज्ञान में, तो उस दौरान अपन ने देखा था कि संचय, प्रकोप और प्रसर, है ना। तो संचय अवस्था, प्रकोप अवस्था और प्रसर अवस्था। तो इसमें दोषों का संचय जो है वो किन ऋतु में होता है, किन अवस्थाओं में होता है, है ना, किस काल में होता है वो अलग है। उसके बाद उसका प्रकोप अलग काल में होता है। उसके बाद उसका प्रसर मतलब कि अपने स्थान से दूसरे स्थानों पर जब उसका प्रभाव होता है तो वो भी अलग अलग दो अलग अलग समय में होता है, अलग अलग ऋतुओं में होता है। तो प्रारंभिक काल, प्रारंभिक काल की अगर अपन बात करें, प्रारंभिक काल या प्रारंभिक अवस्था की बात करें तो प्रारंभिक अवस्था में जो है कफ दोष प्रधान होता है। मध्यम अवस्था या मध्यम काल में जो है वो पित्त दोष प्रधान होता है और अंतिम काल या अंतिम अवस्था की बात करें तो वात दोष प्रधान होता है। अब ये प्रारंभिक अवस्था किसकी है, मध्यम अवस्था किसकी है और अंतिम अवस्था किसकी है। तो जैसे अगर अपन दिन की बात करें तो दिन की जब शुरुआत होती है, तो जब मॉर्निंग का टाइम होता है, सुबह का टाइम होता है, तो उस दौरान उस जो है दिन की प्रारंभिक अवस्था होती है, मतलब उस दौरान क्या होगा, कफ जो है वो क्या होगा, बढ़ा हुआ होगा। स्वाभाविक रूप से कफ जो है वो बढ़ा हुआ होगा। दिन के अगर अपन मध्यम काल की बात करें, दोपहर की बात करें, तो दोपहर के टाइम पे जो है पित्त प्रधान होता है, मतलब पित्त की जो है वो पित्त जो है स्वाभाविक रूप से बढ़ा हुआ होता है। और अंतिम मतलब कि जो सायंकाल का टाइम आता है तो सायंकाल के टाइम या फिर अंतिम काल के दौरान जो है वो क्या होता है, वात दोष जो है वो बढ़ा हुआ रहता है। उसी तरह से रात के दौरान भी रात की प्रारंभिक अवस्था में कफ दोष बढ़ा होगा, रात की मध्यम अवस्था में पित्त दोष बढ़ा होगा और रात के अंतिम प्रहर या फिर सुबह के टाइम पे जो है वो वापस क्या होगा, वात दोष जो है बढ़ा हुआ होगा। उसी तरह से जीवन, जीवन का मतलब क्या है कि जब एक छोटा बच्चा जन्म लेता है तो जन्म की प्रारंभिक अवस्था मतलब कि जीवन की प्रारंभिक अवस्था में या फिर कैसा कह सकते हैं कि बाल्यावस्था में उसमें कफ दोष की वृद्धि रहती है, कफ दोष जो है स्वाभाविक रूप से बढ़ा हुआ रहता है। जब वो किशोरावस्था में आता है तो उसमें पित्त दोष बढ़ा हुआ रहता है और जब वो जरावस्था में जाता है तो उसमें वात दोष जो है बढ़ा हुआ रहता है। तो इसलिए यहाँ पर मैंने लिखा है कि प्रारंभिक अवस्था में कफ दोष बढ़ा हुआ रहता है, मध्यम काल या मध्यम अवस्था में पित्त दोष बढ़ा रहता है और अंतिम काल या अंतिम अवस्था में वात दोष जो है बढ़ा हुआ रहता है। अब ये अवस्थाएं कुछ भी हो सकती है, जैसे कि दिन का टाइम भी हो सकता है, रात का भी हो सकता है, जीवन भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, भोजन के बाद का टाइम भी हो सकता है, ठीक है। तो उसके बाद में अगर दोषों के का प्रभाव की बात करें, दोषों का अग्नि एवं कोष्ठ पर प्रभाव, इस टॉपिक के बारे में भी हम क्रिया शारीरिक फिजियोलॉजी में बात कर चुके हैं, तो उसका वीडियो का लिंक मैं आपको दे दूंगा, आप वहां से देख करके उसको देख लेना। तो जस्ट यहाँ पे थोड़ा देख लेते हैं। अग्नि का प्रभाव, साम्यावस्था में जो अग्नि है वो अपनी सम परमाणु या सम अग्नि होती है। वात दोष जब बढ़ जाता है तो उसकी वजह से अग्नि विषम हो जाती है, मतलब कि विषम अग्नि। पित्त दोष में तीक्ष्ण अग्नि और कफ दोष की वृद्धि होने पर मंद अग्नि होती है। कोष्ठ पर प्रभाव की बात करें तो साम्यावस्था में मध्यम कोष्ठ, वात दोष के बढ़ने पर क्रूर, पित्त दोष के बढ़ने पर मृदु और कफ दोष के बढ़ने पर मध्यम होता है। दोषों के अनुसार गर्भ की प्रकृति की बात करें तो दोषों के अनुसार गर्भ की प्रकृति जो है क्या बताई गई, इसके बारे में देखते हैं कि दोषों से गर्भ, दोषों से गर्भ प्रकृति का वर्णन। गर्भाधान काल में माता पिता के आर्तव तथा शुक्र में अधिकता में उपस्थित या वर्तमान उक्त तीनों दोषों के अनुसार क्रमशः गर्भ की तीन प्रकृतियां बनी हुई है। मतलब जब शुक्र और शोणित मतलब कि शुक्र और आर्तव का जब संयोग होता है और संयोग के परिणाम स्वरूप युग्मनज या जाइगोट का निर्माण होता है, मतलब कि ओवम और स्पर्म के मिलने से जब जाइगोट का निर्माण होता है तो उस दौरान जो दोष अपनी प्रकोप अवस्था में रहता है, या फिर ऐसा कह सकते हैं कि जो दोष प्रभावित अवस्था में रहता है, फिर बोलते हैं जो दोष प्रभावी होता है, बढ़ा हुआ रहता है, है ना, उसके अनुसार ही आने वाले गर्भ की जो है प्रकृति क्या होती है, निर्धारित होती है। जैसे अगर मान लो कि जब शुक्र और आर्तव आपस में मिले थे तो उस दौरान अगर मान लो कि किसी भी कारणवश वात दोष जो है बढ़ा हुआ है तो उस कंडीशन में आने वाले गर्भ की जो प्रकृति होगी वो कैसी होगी, हीन प्रकृति होगी, ठीक है। तो वात दोष के बड़े होने के कारण जो वात दोष के प्रभाव की वजह से जो गर्भ की प्रकृति हुई कैसी हुई, हीन प्रकृति हुई। उसी तरह से अगर पित्त दोष जो है वो बढ़ा हुआ रहता है उस दौरान तो मध्यम प्रकृति होगी या मध्य प्रकृति होगी, और अगर कफ दोष बढ़ा हुआ रहता है तो उस कंडीशन में उत्तम प्रकृति होगी। और जो कफ दोष के मतलब शुक्र और शोणित दोनों के मिलने के दौरान अगर कफ दोष बढ़ा हुआ रहता है तो उस कंडीशन में बनने वाली जो प्रकृति है वो क्या होती है, श्रेष्ठ प्रकृति बताई गई है और उत्तम प्रकृति जो इसको माना गया है। जब अगर मान लो कि अब ऐसा भी तो हो सकता है कि दो दोष जो है बढ़े हुए हो, जब ऐसी कंडीशन जहाँ पे शुक्र और शोणित जब आपस में मिल रहे हो तो उस दौरान अगर दो दोष आपस में बढ़े, जैसे कि वात और पित्त अगर बढ़े हुए हैं, तो इस कंडीशन में निंदनीय, निंदनीय मतलब कि जो एक तरह से ऐसा कह सकते हैं कि जो मतलब एक तरह से खराब प्रकृति जो है वो गर्भ की बनती है, मतलब एक तरह से गर्भ जो है वो अच्छा नहीं रहता है, निंदनीय प्रकृति वाला गर्भ जो है माना जाता है और समधातु प्रकृति जो है सबसे श्रेष्ठ मानी गई है। इसके बारे में दोस्तों देखते हैं कि वात दोष के गुण जो है क्या बताए गए हैं। तो तत्र रुक्ष लघु शीत खर सूक्ष्म चल अनिल। वात दोष के गुण जो है रुक्ष लघु शीत खर सूक्ष्म चल और अनिल, सूक्ष्म और चल मतलब कि सदा गतिशील रहने वाला वात दोष को बताया। पित्त दोष के गुण की बात करें, पित्त स स्नेह तीक्ष्ण उष्ण लघु विस्तरंश सर द्रव्य, मतलब पित्त दोष के गुण जो है क्या है कि स्निग्ध तीक्ष्ण उष्ण लघु विस्तरंश मतलब कि आम गंध वाला और सर तथा द्रव जो है वो पित्त दोष के गुण बताएं। कफ दोष के गुण की बात करते हैं, स्निग्ध शीत गुरुड़ मंद संलक्षण मर्तष्ण स्थिर कफ, मतलब कफ दोष के गुण क्या क्या है, स्निग्ध शीत गुरु मंद संलक्षण मर्तसन और स्थिर। दोस्तों मैं इनको बहुत फास्ट इसलिए पढ़ा रहा हूँ क्योंकि इनके बारे में अपन पहले देख चुके हैं, और अगर आपको और उनके बारे में जानकारी चाहिए या फिर उनके बारे में और पढ़ना है तो आप उन वीडियो का मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर आई बटन में दे दूँगा, आप वहाँ से जाकर के उनको अच्छे से पढ़ सकते हो। जस्ट मैं आपका यहाँ पर रिविजन करवा रहा हूँ। उसके बाद देखते हैं जो लास्ट टॉपिक आज की वीडियो का वो है संसर्ग और सन्निपात। संसर्ग और सन्निपात इनके बारे में अपन वैसे फिजियोलॉजी के अंदर पढ़ चुके हैं, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ वापस कि संसर्ग का मतलब है कि ऐसी कंडीशन जहाँ पे दो दोष अगर आपस में मिले हुए होते हैं तो उस कंडीशन को संसर्ग बोला जाता है। और सन्निपात का मतलब होता है कि वातादि तीनों दोष, मतलब कि वात पित्त और कफ तीनों दोष अगर आपस में मिले हुए होते हैं या फिर तीनों दोषों की प्रधानता होती है तो उसको अपन सन्निपातज प्रकोप बोलेंगे या फिर ऐसा कहते हैं कि सन्निपातज के नाम से जानेंगे। तो परिभाषा क्या है, संसर्ग की ऐसी स्थिति जिसमें किन्हीं दो दोषों का एक साथ क्षय हो, मतलब जैसे मान लो कि वात दोष भी का भी क्षय हुआ और पित्त दोष का भी क्षय हुआ, दोनों का जो क्षय है वो समान अवस्था में हुआ, दोनों जो है अपनी समान अवस्था में अगर उनका समान मात्रा में अगर उनका क्षय होता है तो उसको अपन क्या बोलेंगे, संसर्ग बोलेंगे। उसी तरह से अगर इन दोनों का समान मात्रा में प्रकोप होता है या फिर ये ऐसा कह सकते हैं कि ये दोनों समान मात्रा में प्रकोपित होते हैं उसको अपन क्या बोलेंगे, संसर्ग जैसे बोलेंगे। जैसे कि वात पित्त से और वात वात पित्त से पित्त कफ प्रकोप। सन्निपात का मतलब है कि ऐसी स्थिति जिसमें तीनों दोषों तीनों दोष एक साथ क्षय अथवा प्रकोप हो उसको अपन क्या बोलते हैं, सन्निपातज के नाम से जानते हैं कि वात पित्त कफ का क्षय होना, वात पित्त कफ और का जो है क्या होना, प्रकोप होना। तो दोस्तों ये थी आज की हमारी वीडियो जिसमें हमने डिस्कस किया कि आयुर्वेद का जो प्रयोजन है वो आचार्यों ने क्या क्या बताया, आयुर्वेद का अवतरण जो है वो क्या है। उसके बाद में अपन ने देखा है कि दोष जो है वो कौन कौन से बताए गए हैं, दोषों के गुण जो है वो कौन कौन से, गर्भ के दोषों के अनुसार गर्भ की प्रकृति और उसके अलावा दोषों का जो है वो अग्नि और कोष्ठ पर क्या प्रभाव होता है। इन सभी टॉपिक के बारे में आज की वीडियो में हमने डिस्कस किया। आने वाली जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसके अंतर्गत हम अष्टांग हृदय के चैप्टर फर्स्ट के पार्ट सेकंड के बारे में बात करेंगे, जिसके अंतर्गत देखेंगे कि आयुर्वेद में धातु जो है वो कितनी बताई गई है, कौन कौन सी धातु है, मल कौन कौन से, रस क्या है, द्रव्य और द्रव्य के गुण जो है वो क्या है, वीर्य और विपाक। इन सभी टॉपिक के बारे में आने वाली नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। Thank you so much guys.